हेलो प्रेंट्स मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपको अलुमिनियुम फॉइल के मदद से बहुत ही सुन्दा सा फ्लावर बनाना सिखाऊंगी जिसके लिए हमें ग्लूगण, कैची और अलुमिनियुम फॉइल की जुरत पड़ेगी तो चलिए शुरू करते हैं इस तरह से कट करने के बाद कुछ इस तरह से कट करेंगे और फिर इस तरह से इस तरह से हमें फॉइल पेपर को धेर सारे काट लेने हैं इस पेपर की चौड़ाई लगबग 1.5 इंच है और लंबाई 3 इंच है तो इसको हम सबसे पहले इस तरह से करेंगे और इस तरह से और ऐसे हाथ लेएगा कुछ इस तरह से कर लेना है तो सभी को हम इसी तरह से कर लेंगे तो मैंने यहां पे सभी को कुछ इस तरह से अच्छे तरह से कर लिया है अब मैं पांच श्टिक्स को उठाऊंगी और यहां पर एक वराबर करने के बाद हाथ से कुछ इस तरह से मोर देना है और इधर तरह से भी इस तरह से हमें पांच तयार कर लेने हैं इस तरीके से मैंने यहां पे पांच मोखडिया रैडी कर ली है अब हम इसको कुछ इस तरीके से हलका हलका पैला लेंगे सभी को हमें ऐसे फैला लेना है सभी को मैंने यहां पे फैला लिया है कुछ इस तरीके से अब यहां पे मैं एक पांच पर लूँगी छोटा सा उसने एक मोती रख दूँगी अगर आपके पास मोती नहां तो आप रूई कभी उस कर सकते हैं या कोई कपड़ा या कागज कर देते हैं इस तरह से करने के बाद ग्लू बन की सहायता से हम एक एक पॉंकडी को उठा करके इस तरह से चिपका देंगे चिपकाने के बाद हमारा फोल कुछ इस तरह से बनके रेडी हुआ है लग रहा है नहीं यह बहुत सुंदर तो अब हम चलते हैं अपने दूसरे फ्लावर की तरफ तो यहां पर मैंने पाइल पेपर को चार इंच लंबा और डेर इंच चोडाई में कट कर लिया है अब सेम उसी तरह से जैसे मैंने पहला वाला फोल बना था उसी तरह किसे हम इसको कुछ इस तरह से मोड देंगे मोडते हुए से अच्छे से रोल कर देना है इसी तरह किसे हम सभी को कर लेंगे पाचो पेपर को इस तरह से करने के बाद हम सेंटर में इस तरह से दबा देते हैं सभी को ही हम ऐसे ही कर लेंगे सभी को मैंने यहाँ पर इस तरह से दबा दिया है अब हम इस तरह से करेंगे और इस तरह के से चाहीं यहां पर अच्छी तरह के ऐसे मोर देवी हमारे दिलजी उसके ज़्एयर में कुछ इस तरह से बन जाएगा हुआ है है जाने पर कि बहूह से करैंगे दोंग्ली के साथा से ऐसे और ऐसे क्टाई है कि ie हम इस तरह के da तो यह इसे ही सभी पंकुडियों को कर लेते हैं कि सभी पंकुडियों को मैंने हट शेप में बना लिया है अब मैं यहां थोड़ा सा पाइप पर लूँगी और उसमें रूई को कुछ इस तरीके से पीछ में रब करके इस तरह से कर दें कि अपने प्लूगन की शायता से यहां पे सभी पंकुडियों को जोड़ देते हैं कुछ इस तरीके से सभी पंकुडियों को जोड़ने के बाद हम इसे कुछ इस तरह से पैला लेंगे तो आप देख सकते हैं यहां पे हमारा फूल कितना असुंदर बन के रेडी हुआ है तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थैंक यू